विदास्ट चानल में आपको स्वागत करता हूँ मैं शुतो श्रिवास्त्व आपके समझ चेकनिया वीडियो लेकर उपस थी तुम्हाँ दोस्तों जो की घटना चक्र की आयद्रिश्टी से संबंदे थे दोस्तों हम लोगों ने घटना चक्र की आयद्रिश्टी कंप्लीट क जो लोग चैनल पर नहीं है कि पैसे लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों और दोस्तों 12 जून की परिच्छा को जो लोग टारेट कर रहे हैं UPPCS की घटना चक्र का PYQ जरूर देख लें 2021 से लेकर 2012 तक के पेपर पूरे कंप्लीट करा जाएंगे यह मैं गैरेंटी देता हूं ठीक है दोस्तों तो चलिए हम लोग आज का वीडियो प्रारम करते हैं अध्यतन खगोली गतिविदियां दोस्तों सबसे पहला नियूज है यलान क्रेटर का अमेरिकी अंत्रिशिजनसी नासा ने क्या किया है उत्तर पस्चिम चीन क अध्या से निर्मित क्रेटर को संघाद क्रेटर भी कहा जाता है क्लिर हो कही बात दोस्तों यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है बस और इसके बाद दोस्तों देखिए भारत की महराश्ट राज के बुल्धाड़ा में लोनार जील भी जो है वो क्या है एक क्रेटर ही है क् अध्या नियूज पी असलवी सी फिफ्टी टू एउए जिरो फोर मिशन अब देखिए बेसिकली है क्या दोस्तों यह आपका क्या है यह एक उपग्रह है ठीक है दोस्तों अब देखिए अर्थ आप्जर्वेशन सैटेलाइट अब पी असलवी आपको पता है पोलर सैटेल जो है EOS 04 और दो लगू उपग्रहों को 529 किलोमीटर की उचाई पर सोरी तुल्य गालिक ध्रूवी कर्च्छा में स्थापित कर दिया गया यह इंपोर्टेंट नहीं है आपके लिए वर्ष 222 का यह इसरो का पहला मिशन है यह इंपोर्टेंट है मल्टिपल स्ट्रिप्ट तो रडार प्रति विंबन उपग्रह जिसमें क्या किया जागा जिससे क्रिशी वानकी और बागान मिट्टी में नमी और जल विज्ञान और बाल मानचित्र करन जैसे अनुप्रयोगों है तो सभी मौसमी परिस्तितियों में उच्छ गुडवत्ता वाली छवियां प्रदा से कौन सा उपग्रह छोड़ा गया राडार इमेजिंग सेटेलाइट रिसेट भी इसको बोलते हैं क्लियर होगी बात दोस्तों चलिए आप दोस्तों आ जाते हैं इनस टूटी डी इस रोका यह प्रद्यों की मांक दर्शक इस रोका एक प्रद्यों की प्रदर्शक है जो भ भारत भूतान सेयोक तबुडरह का पूरवरती है इसका नाम क्या रख्टा गया है आई इनस टू टी याद रखी नाम पूछ जा सकता इंपॉर्टन है इसके बाद दोस्तों इंस्पायर सैट वन यह एक छात आप रहा है ठीक है श्टूडेंट सैटेलाइट है क्लियर होग पुर्वान द्वरा को लोरोडो विश्विद्य ले अमेरिका के सैयोग से विक्सित किया गया है इसका उद्देश क्या है आया इन मंडिल गत की के साथ सूर्य के कुरोना की तापन प्रक्रिया के समझ में सुधार करना बस इतना ध्यान रखें खलेगी बात दोस्तों छात लाइट है इसके बाद दोस्तों इंसाइट 4 भी को जो है सेवा मुक्त किया गया ठीक है अब जीवनकाल की समापती के पश्चात इस उपगरा की मिशन पश्चात निप्तान प्रक्रिया भी संपन हुई है क्लियर होगी बाद दोस्तों अच्छा मिशन पूड करने के बाद नि इतना ही इंपॉर्टेंट है इसके बाद दोस्तों देखे जेम्स वेब स्पेस टेलेस्कोप जो है इसको क्या किया गया लॉंच किया गया कहां से फ्रेंच गोयाना दच्छने अमर्का से यूरोपी एरियन 5 रॉकेट दौरा इसको लॉंच किया गया इतना आपके लिए इं यह विशाल औरक्त दूरुबीन है मतलब इंफ्रारेट टेलेस्कोप है ठेक है टेलेस्कोप आपके समझते हैं टेलेस्कोप मतलब दूरुबीन समझते होंगे वही आप समझेए उसका मतलब भी यही है आपर क्लेरों के बात दोस्तों अच्छा अब यह नासा दौरा निर् का एक साजा मिशन है यह multiple statement वाले में पूछा जा सकता है ठीक है अच्छा अब इस भी करेगा क्या यह बिग बैंक के प्रश्चात प्रत्थम प्रदीप्त चमक से लेकर सौर उडालियों क्या क्रमिक विकाश का तक का अध्यन इस दूर्बिन के जरिए करेगा बस यही इतना आ जामक रॉकेट इंजन का सफल परिच्ण किया गया है दोस्तों यहां है हैद्रबाद से नीजी शित्र की भारती एरोस्पेस निर्वाता और वालेजिक प्रच्छेपण सेवा प्रदाता स्टार्ट अप स्काई रूट एरोस्पेस ज्वारा इसका विकास किया गया है ठीक ह यह क्या करेगा LNG बेसिकली क्या है 90% से अधिक मीथेन होती है LNG में यह इंपोर्टन्ट है आपके लिए मनमार किया है ठीक है इसको भविश्च का इधन भी कहा गया है यह एक्जाम में आप से पूछा जा सकता है क्लियर होगी बात दोस्तों चलिए इसके बात दोस्तों हम प्रणी उद्योग संग है भारती अंतरे संग के टैग लाइन है भूम अंडल से ब्रह्मान तक क्लियर होगी बात दोस्तों बस इतना याद रखिये और कुछ ज्यादा इंपोर्टेंट इसमें नहीं इसके बात दोस्तों हैंसन क्रेटर अब दोस्तों पहला निउस है अमेर GSLV F10 EOS 03 मिशन असफल हो गया यह पूछा जा सकता है दोस्तों कि कौन सा मिशन असफल हुआ था तो 12 अगस 2020 को सतीज दवन अंतरशकेंद शार शार जो है बेसिकली सतीज दवन अंतरशकेंद को बोला जाता है ठीक है हरीकोटा से प्रच्छेपित GSLV F10 EOS 03 मिशन असफल र है क्योंकि 33 क्राइजोनिक चरण में इसका प्रज्वलन नहीं हो सकता ठीक है यह एक EOS 03 भू अलोग अनुपगरा था जो भू तुलिकालिक कच्छा में प्रच्छेपित किया जाना था ठीक है यह करता क्या प्राकृतिक अबदाओं को साथ साथ जल निकायों फसलों वनाव प्रण परिवर्दन उत्यादी के निग्रानी में सच्छे मुप रहा था इसके अवधी भी दसवाश थे ठीक है दोस्तों क्लियरों की बात चलिए अब दोस्तों देखिए याद रखिए का EOS 04 सफल रहा और EOS 03 असफल रहा ठीक है अब हम लोग देख लेते हैं तक्नीकी औ अंत्र की गती में वृध्धी ठीक है इसके बाद दोस्तों भारत की पहली स्टील स्लैग रोड जो है वो कहा नेर्मित हुई दोस्तों यह बताईए लगबग हजीरा और द्योगिक शेत्र सूरत गुजरात में बनाई गई कहा कि भारत की पहली स्टील स्लैग रोड बस यह ठीक है दोस्तों और हजीरा कहां पे है गुजरात में जो एक्जाम में पूछा जाएगा दोस्तों कि लोत नहीं आपको पढ़ना है इसके बाद दोस्तों सूपर कंप्यूटर प्रम प्रवेगा जो है वो कहां पे इंस्ट्रॉल किया गया दोस्तों तो IISC बंगलूरू में ठीक है दोस्तों IISC बंगलूरू में परम प्रवेगा नामक सूपर कंप्यूटर को इस्थापित किया गया यह सब्ते सब्ते साली सूपर कंप्यूटरों में से एक है ठीक है दोस्तों क्लियर होगी बात यह नैशनल सूपर कंप्यूटर सूपर कंप्यूटिंग मेशन के त थावित किया गया दोस्तों इसका पेंट यह एक पेंटा स्केल सूपर कंप्यूटर है इसकी सूपर कंप्यूटिंग चमता 1.66 पेंटा फ्लॉप्स है क्लियर गई बात दोस्तों इसकी उपलपता से आई टी रूर्की तदा आसपास के अकादमिक संस्थानों के प्रयोकता शक्ति आयाटी खड़कपूर में परम ब्रह्मा आयाइसर कुणे परम युक्ति आपका जे एन सी ए ऐसार जवालन लेरू उन्नप वैज्ञानिक नुसंधान के अंदर मंगलूरू परम संगड़क आयाटी कानपूर परम सिद्धी सीडएक पूरे क्लेर हो गई बात दोस्त चलिए इसके बाद दोस्तों भारत का पहला कोईला से मेथनोल संयंत्र जो है वह नाप लगाया गया दोस्तों भारतना में ब्दलना की स्वदेशी तकनीक विक्सित की है भारत में अधिक राख वाले कोईले से ठीक है यह पहला प्रयोगिक संयंत्र हैदराबाद में क्या जाएगा basically इसमें किया यह जाएगा कि देश का यह पहला है स्वदेशी उच राक कोईला गैसी करण अधारित में थनौल उतपादन सहीं अंद्र यह important है दोस्तों मतलब देश का पहला है यह ध्यान रखिएगा अब ठीक है इसमें किया क्या जाएगा दोस्तों कोईले से मिथेन में कनवर्दन होगा और कुछ भी नहीं होना है नेक्ट नीस देख लेतने दोस्तों भारत का पहला स्वदेशी सर्वर जो है वह रूदर विक्सित किया गया किसके दौरा सीड़ा ठीक है दोस्तों इतना इंप्रोटन रखिए यह एक्जाम में पूछा जा सकता है कि इसके यह को इसके आब डोस्तों सूपर कंप्यूटर की टॉप 500 फॉची जो है जगा किये दोस्तों इसमें सबसे जुश्व का दृत्तत्थम स्बस्ते जू है फूगा कू जा पान का है ठीक है क्लियर होगी बात और भारत का सबसे दृततम रिउत्धिक क्या है अब देख लेते हैं दोस्तों अटल इनिवेशन नीती आयोग द्वारा और भारती अंतरिच अनुसंदाल संगतने इस रोगता था गेंद्री मादियुक्स इच्छाबूट से साथ मिलकर इसकूली छात्रों में अंतरिच्छी नवचार और रखनात्मक्ता विक्सित करने के द्रिश्टी कोड से एटियल स्पेस चैलेंज का रेक्रम की शुरूबात की गई है ठीके दोस्तों यह करेगा क्या बेसिकली है यह बेसिकली करेगा सभी स्कूलों के विद्यार्शी और में राजमार्ग जो है वो देश का पहला एलेक्ट्रिक वहान अनुकूल राजमार्ग बन गया है ठीक है यह इंपॉटेंट है दोस्तों आप से पूछा रहा सकता है इसके बाद दोस्तों राश्ट्री हाइड्रोजन मिशन जो है आजारी के 75 वर्ष के आउसर पर प्रधानमंत सब्सक्राइब नधा दोस्तों आपको और कुछ इंपॉर्टेंट इसमें नहीं है इसके दोस्तों वहान इस क्रैपिंग निती प्ला जाते है दोस्तों कब लागुकी गए 13 आगस्ट 2021 को यो यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है डेट कूल सकता है अब देखिए वहान स्क्रैपिंग नीती है क्या यह समझ लीजिए इसमें दोस्तों देखिए वहान स्क्रैपिंग नीती जो है वह 2021 के बजट में घुशित की गई है इसकी अनुसार पुराने वहानों को स्क्रैप करने और नए खरिदन कीमत के 4-6% के वराबर पुराने वहानों का स्क्रैप मूलिय होगा ठीक है दोस्तों इतना आपको ध्यान रखना है इसके बाद दोस्तों जीवाश ममुक्त इसपत जो है वह वह क्या किया गया वह विक्सित किया गया है यह स्वीडन द्वारा विक्सित किया गया है यह ध्य अब इसमें दोस्तों देखें टॉप का पंट्री कौन सा है यूएसे है ठीक है भारत के रहेंक आपको पता होना चाहिए यह दोने शी आपके लिए इंपॉर्टेंट है बस इतना आपको पढ़ना है इसके बाद दोस्तों शरीर और स्वास विश्यक ब्याग्यानिक बस इतना आपको थेयान रखना किसने बनाया है और नाम के इसका था थ। ब्6 यह घोवा भारत का पहला रषर मुक्त राजे अ कि रचीया है बिसकल इसे कू सी बिमारी है यह कुतों से मानव में होने वाली विमारी है इसके बाद दोस्तों मनुष्य में सुवर के हिरदय का प्रत्यार उपन किया गया, जनवरी 2022 में अमेरिका के 57 मर्षी व्यक्ति डेविट बैनेट के अंदर किया गया, सफल प्रत्यार उपन लेकिन उनकी मृत्ति हो गई मार्च में, 8 मार्च 2022 को, चीक है, इसके बाद दोस्तो आयुष्मान भारत डिश्टल मिशन जो है, इसकी शुरुवात की गई 26 परवरी 2022, इसको डेट इंपोर्टेंट है दोस्तों, इसकी में, इसकी में का एक वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्र बॉक्स में है, पूरा कवर है, उसको देख लिजेगा आप सभी लोग, इ जैसे आपका आधार नंबर होता है, वैसे इसी तर्षपेस का विकास से किया गया है, ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद दोस्तों, स्वदेश जो है, प्रथम मल्टी मॉडल निूरो इमेजिंग डेटा बेस है, यह विश्व की पहली मल्टी मॉडल ब्रेन इमेजिंग डे ठीक है, यह पूछा जाता है, किसने जारी की, अब देखिए, सबसे पहले क्या है, सबसे जदा प्रभाई चेतर क्या है, उप सहारा अफ्रीका चेतर जो है, अब भी मलेरिया से सबसे जदा ग्रसित है, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कुल वैस्विक मलेरिया मामलो का 83% भारत में आता है, और कोई मृत्य जो है 82% होती है, ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों, कोरोना वैरस का नया स्ट्रेंज जो है, ओमिक्रॉन के बारे में इसमें बताया है, दोस्तों, तो न्यूस तो पुरानी हो गई है, लेकिन एक्जाम में पूछा रसकता है, इसका लेकिन नाम क्या है, बी-1-1-5-2-9 धियान रखिए, ओमिक्रॉन, ये एक्जाम में पूछा रसकता है आपसे, ठीक है, और डेल्टा का भी नाम याद रख लिजे, क्योंकि डेल्टा जो है भारत का ही वेरियंट था, तो पी-1-6-1-7-2 ये डेल्टा वेरियंट है, इसके बाद दोस्तों, आप तीन नाम और भी याद रख लिजे, क्या-क्या नाम है दोस्तों, यूके में खोजे गया, बी-1-1-7, संस्क्रण को नाम अलफा दिया गया, दच्छिन अफरीका में खोजे गया, बी-1-3-5-1, संस्क्रण का नाम बीटा दिया गया, और नहां पर दोस्तों देखे बननी अपने उत्रिष्ट जर्म प्लाज्म अपनी दुग्दत पाजक्तता प्रतिकुल परिस्वतियों में जीवीत रहने की छमता के लिए जानी जाती है, ठीक है दोस्तों, इतना आप कर लिजे, इतना बस मोर दन सफिशेंट है, अब भारत में फ्लाज्म ओडियम आप के दुगी में जो यह यह ऐं बहुत Trism t भारत की देखे रगीन fortune प्लाज्म吃 दिख्विका दॉर्णी के इन्स नाम दिया गय रखेWork कि थुगा आप भाग जो है उसके विरुद जो है कोई सुरच्छा बदान नहीं करता यह धियान रखिएगा तो ठीक है एक्जाम में आपसे पूछा जा सकता है इसके बाद दोस्तों medicine from the sky project जो है मतलब drones जो है medicines के delivery की जाएगी सबसे पहले तिलंगारा के विकारा बाद जिले में जो है इसको प्रारम किया गया है इसके रिकार दोस्तों यह सेवा सुरू करने वाला देश्टा पहला राजय आपका तिलंगाना बन गया है ठीके दोस्तों अब हिदियाकार शोध हेतु भारत का पहला बायो बैंक जो है वो बनाया गया है किसके दोरा विज्ञान एयम प्रोदेव की मंत्राले दोरा श्री चित्रा तिरुमल इंस्ट्यूट फॉर मेडिकल साइंसेज और टेक्नलोजी में तिरुमन पिरम किरल में बस इतना आपको धियान अटना है बस ठी हुआ देश का प्रत्थम रेवीज मुक्त राज युगोशित किया गया है ठीक है दोस्तों अब यहां पर 2018 से रेवीज के मानव मृत्यू का एक भी मामला सामने नहीं आया है ठीक है चलिए अब आज आ जाते हैं दोस्तों इसमें चीन को मलेरिया मुक्त युगोशित कर दि है ठीक है दोस्तों इसके पहले कि इसको मिला है आउस्ट्रेलिया तिंगापूर बुरुने धारुस् essence को अब दोस्तों देखिए इसके पहले कि मिला हाले में अल्सल्वाडूर को अर्जंटीना को अल्जीरिया को प्रागवे को उजबेकिस्तान को मलेरिया मुक्त दो शित इस कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया ने कोविड-19 महामारी की दवा एंटी कोविड ड्रग टू डी ऑक्सीड डी ग्लुकोस के आपाच इस्तमाल की मंजूरी प्रदान की है ठीक है दोस्तों चलिए क्लैर होगी बात दोस्तों चलिए डीजे única और ज tenía मौदुल इसमें दोस्तों का विकास किस ने किया है डी- अर्डयो ने विकास किया दोस्तों स्टेटोव ऑफ नुग्लियर मेडिसीन एंड एपल्याइट साइंस चलिए यह रहा आप दोस्तों देखिए यहां तक आब आ गे आते हैं दोस्ते लोग कि ग्यान ली मैं गागन का उडान परिछीन किया गया है ढीद भारती विमान पत्थन प्राधिकरण ली थिक है डोस्तों अब यह बैसिकली है क्या समझग लीजे भारत ऐसी घ्रश्म करने वाला इंडिगो स्वदेशी नेविगेशन सिस्टेम गगन का उप्योग करके विमान उतारने वाली देश की पहली एरलाइन बन गई है ये एक्जाम में पूछा जा सकता है ठीक है दोस्तों अब इससे पहले दोस्तों ये प्रणालिया किसके दोस्तों को पास है विश्व में केवल मिडियम रेंघ शल्फिस टू ओएर मिसाइल दोस्तों ये क्या दोस्तों ये यellियाइड उ प्लस इजंसी द्वरा इसका विकास किया गया है ठीक है डोस्तों इतना ध्यान किस्टों ज्यादा प्रशान नहीं होना है इज्राइल एक्जाम में सकता है यहीं भारत में डोस्तों ड्रोन आयात पर प्रतिबन लगा गया लगा त्यों कि भारती उद्योग को बढ़ावा देने के लिए घरेलू उद्धयोग को clear को दोस्तों ताकि घरेलू उत्बातन को बढ़ावा दिया जा सके द्रोन के घरेलू निर्मण को बढ़ावा देना यही इसका उद्ध्या ठीक है चलिए अब देखिए दोस्तों बेसिकली है क्या अब देखिए ड्रोन घटकों के आयात के लिए किसी भी अनुमोदन किया शक्ता नहीं होगी इसका मतलब जो कॉंपोनेंट्स हैं जिसको अब आप एसेंबल भारत में किया जाए को उसके लिए कोई प्रतिबंद नहीं अब देखिए सबसे पहला कुछन जो आ सकता है देश का पहला ड्रोन स्कूल जो खोला गया है गवालियर के MP में ठीक है दोस्तों बस धियान रखिएगा ये एक्जाम में आ सकता है आपकी इंपोर्टन है राज में MP में पांच ड्रोन स्कूल खोलने की योजना है कहां कहां वोपाल इंदोर जबलपूर सतना और ग्वालियर बस इतना ध्यान रखिए केंद्री बजट 2022-30 में ड्रोन द्योग को प्रोस्तान दिया गया है ड्रोन शक्ति और किसान ड्रोन की गोश्टना की गई दोस्तों दो नहीं योजनाओं की ड्रोन शक्ति के ताथ क्या किया है इ उप्योग को सुविधा जनक बनाने और उसे बढ़ावा देने का लचन इड़ायत किया गया है ये फसलों के मुन लेंकन भूलेखों के डिजिटली करने किस इपनाश को पोशक तत्यों के छिड़काव के लिए किसान ड्रोन के प्रियोग को बढ़ावा दिया जाएगा बस अच्छंस निonstông सामरिक लगू दूरी की वैल सिक किली ब्सइतना ध्यान रखना है अपको शौर्ट रंज इसके बाद दोस्तों इसके दुरा विकास किया गया डिया दोर बस इतना ही आपको ध्यान रखना दोस्तों ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है इसके बाद दोस्तों शीर्स सस्रुत्पादक कंपनियां जो है 2020 से पूर्ण रिपोर्ट जारी की है जिसमें भारत के तीन कंपनियां शामिल है दोस्तों बस यह नाम ध्यान रखी दोस्तों और टॉप पे जो कंपनी है दोस्तों भारत की टॉप हो गई और जो अमेरिका की लॉकें मार्टिन है ठीके दोस्तों यह एक्जाम में पूछा जा सकता है इसके बाद दोस्तों पिनाकER का सफल परिचंद किया गया है ठ्डीके किसका सफल परिचंद किया गया है ठीके अब ढब ड्यार्ड्यो के जो संस्थान है ARDE पुने इसका इसनों डिदाइं किया है या क्या है एक मुक्त उडान वाली बहु रॉकेट लाउंचर पना ली है यह एक्जाम में आप से पूछा जा सकता है multiple statement में ठीक है दोस्तों चलिए इसकी range क्या है दोस्तों basically 75 km तक इसको DRD उने बढ़ा दिया है इसके बाद आजाते हैं दोस्तों INS Vela जो है वो कहां पर शामिल हुआ नौसेनिक पोद्गा में इसको शामिल कर लिया गया दोस्तों अब दोस्तों देखें project 75 exam के लिए important है आपके लिए अब यह मुंबई सित्मजगाउं डॉक shipbuilders limited दोरा अब फ्रांस के मैसर्स नेवल ग्रूप के साथ project 75 के तहट कलवरी श्रेणी की 6 पंडूब्यों का निर्माण किया जा रहा है यह आपके लिए important है आपको नाम याद होनी चाहिए यह फ्रांस में scorpion study बूला जाता है और भारत में इसको कलवरी, खंदेरी, करंज, वेला, वागीर और वाक्षिर ठीक है दोस्तों यह important है 6 नाम इसमें से एक पूछा जा सकता है project 75 ध्यान रखेगा scorpion study बूला की निर्माण के लिए October 2005 में भारत और फ्रांस के साह समझाता हुआ था इसके multiple statement में आपसे पूछा जा सकता है very important है दोस्तों ठीक है यह INS वेला क्या है diesel electric steels पंडूब्भी है ठीक है दोस्तों स्काउच में ठीने की पहली पंडूब्भी INS कलवरी थी वो सब उपर लेकी लिखा ही दिया ठीक है दोस्तों यह INS वाक्षीत का भी जलावत्रम हो गया है उपर मैंने बताई दिया आपको इसके बाद दोस्तों INS विशाखा पत्तनम जो है बेसिकली भारती नौशीना में सामिल हो गया है यह है क्या दोस्तों आपको यही धियान रखना है कया युद्ध's पोत है क्या पंदूब्भी है इसका परियोजना 15 भी क्या यह भी आपके लिए क्या है दोस्तों वरतमान में मंबई सित मजगों डॉक शेबिटर दौरा चार निर्देश्यत की विशाइल विध्वांसक पोतों का निर्मान किया जा इस नेर्मित पोतों को विशाका पत्नम शर्णी के विद्वनसक जोड़ुपोतों के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों इसके तरफ निर्मित प्रथम निर्दश्यत में शाहिल विद्वन्शक पूत इनस विशागा पत्नम है इसके बाद दूसरा आपका आई एनस मुर्मा गुवा है ठीक है दोस्तों और दो अन्य है आई एनस इंफाल और आई एनस सूरत नाम आपको दोस्तों 100% याद रखे का परियोजना 75B परियोजना 75B में से एक दोस्तों एक पूछा जाएगा इसके बाद दोस्तों रुस्तन ट इसके बाद दोस्तों यह बेसिकली है क्या करेगा क्या यह आप लोगों को पता है अधिक्तम 200 फिट की उचाई तक लगातर 20 घंटे से अधिक समय तक उडान भरने में सच्छा में ठीक है आई नस तुशील का जलावतरान हुआ दोस्तों यह तुशील भी है क्या दोस्तों तो इसी में कंफीजन होगा क्यों कई सारे नाम हो गए है ठीक है दोस्तों रूस द्वारा भारती नौसेना के लिए प्रोजेक्ट 1135.6 तलवास रणी के स्टील निर्देशित मिसाइल जो डिजाइन और निर्वित किया गया है ठीक है तो प्रोजेक्ट कौन से हो गया 1135.6 और किसके कोलाब्रेशन से बनाया जा रहा है रूस के ठीक है दोस्तों चलिए अब दोस्तों देखिए समझाते के तहब जो है भारत रूस के हुआ था उसके तहट जो है तीन और योदुपोत आईनेस वेग और आईनेस तरकश आईनेस रिखंड का निर्मान किया गया जु दोस्तों यह भी इंपॉर्टन्ट अब के झाल आपके लिए भारती तत्रचक पोड़ ऋटर्चक पोड चार्थक को समंषुमर्ध कर दिया ऊटके तो भारती तर्टरचक पोर सार्टक को गोवा कोुआ में राश्ट को समर्पित किया गया डेफ डेवलप्मेंट किस ने किया दोस्तों आपका गोवा शिप्याड लिमिटेडदनेस का डेवलप्मेंट किया है ठीक है तो यार की यार रखिए तो यूद्पौद तो ICGS, सचेत, सुजीत, सजग और सच्छम और सार्थक आपका पहले समर्पित का दिया गया, तो चार और हैं दोस्तों, ठीक है, तो पांचों नाम ध्यान रखिएगा, इन तीन में से दोस्तों दोस्तों आपका एक्जाम में आ सकता है, इसके बाद दोस्तों देखिए, अगन एक्सपेंडेबल एरियल टार्गेट अभ्यास जो है वो सफ़स्ता पुरो क्या किया गया, उड़न परिष्ण किया गया, यह क्या है बेसिकलिए, यह एक टार्गेट एर फ्राप्त है, दोस्तों ठीक है यह आपके लिए इंपोर्टन है बस, मुख्य युद्धक टैंक जो हो गई है, हिंदुस्तान शिप्यार लिम्टेट ने क्या किया है, भारती नौसेनिक द्रू को अधिकारिक रूप से श्रेवा में शामिल किया गया, ठीक है, आइनेस द्रू भारत का पहला मिसाइल का पता लगाने वाला समुद्रे निगरानी बहुत है, यह आपके लिए इ डियाडियो द्वारा विच्छित की कई है, यह करेगी यह चैफ रुद्ययोकी, डियाडियो द्वारा भारती वाईसविना के लड़ाकों विमानों को दुश्मन के रडार से बचाने है, यह यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों, चलिए, इसके बाद य जैसे काम करेगी, वह इंफ्राइरड और रडार खत्रों के खिलाफ निश्ट्री जैमिंग प्रधान करती है, ठीक है, आकास एंजी मिसाइल का सफल परिच्छन हुआ, दोस्तों, कहां से ओडिशा तैट परिच्छन रेंस है, सत्ता से तता मार करने वाली मिसाइल है, ठीक ह यह होता है, तो इससे लांच कर दिया जाता है, एक मिनट की आउदी में 30 किलमेटर की दूरी पर उसको द्वस्त कर देती है, क्लियर हो कि यह बात दोस्तों, आकास प्राइम मिसाइल का सफल परिच्छन किया गया, 27 सितंबर 2021, एक इसको DRDO द्वारा इसको विक्सित किया गय प्राइम मिसाइल का सफल परिच्छन हुआ, इसको विकास किस ने किया DRDO, अगनी दोस्तों, और आकास सब सारा के सारा DRDO का खेला दोस्तों, रच्छा विग्यान में, मारक शमता कितनी है, 1000 से 2000 किलमेटर ठीक है, अब यह आपका क्या है, 4000 किलमेटर के रेंज वाली, अगनी प्रयोक किया गया है, अब INS राजपूट जो है, विद्वन्चक पोथ था, दोस्तों, क्या था, विद्वन्चक पोथ, इसको सेवा मुक्त कर दिया गया है, कहां पर यह कमिशन था, INS राजपूट विशाका पतनम में, ठीक है, दोस्तों, चलिए, इसका विकास किस ने कि सेवा में होगा था, मतलब, और राजपूत रेजिमेंट के साधिस को जोड़ा गया था, उमीद करता हूँ, विडियो अच्छा लागोगा, अच्छा लागोगा था प्लीज से लाइक किजिए, शेयर किजिए, चैनल को सब्स्क्राइब जिरू किजिए कर दोस्तों, थैंक कि एवरी मुझ पिस्चाएब गया करें।